Welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्टोर कीपर के M C Q for your upcoming exam. So ये प्रीवियस ईयर बेस्ड पेपर है, तो आप लोग इस पेपर को अच्छे से याद कर लो because आज की वीडियो में जो क्वेश्चंस होने वाले हैं काफ़ी नए होने वाले हैं, तो अच्छे से अपनी आप लोग तैयारी कर दो। और मेरे चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलना। अगर आप लोग बेल आइकन पे क्लिक नहीं करोगे तो आपको वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी, तो फटाफट से जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। जो बच्चे हिंदी में मांग रहे थे उनके लिए भी मैंने ट्राई किया है कि मैं इस वीडियो में आपको हिंदी में भी समझा पाऊँ। तो सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। एंड अगर आप लोगों को मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाना। तो सबसे पहले क्वेश्चन में आपको बताना है जो के you terminology होती है इन्वेंट्री में वो इनमें से किसको स्टैंड करती है, मतलब इसका अर्थ क्या होता है इन्वेंट्री के अंदर। सो, इसका राइट आंसर है सेकंड, अंडर स्टॉकिंग कॉस्ट, जिसे हम बोलते हैं उपर्याप्त संग्रहण लागत। एंड ये जो क्वेश्चन है ऑलरेडी आ चुका है आपके एग्जाम में, तो आपके अपकमिंग एग्जाम में भी आ सकता है। सो, इसका राइट आंसर हो गया अंडर स्टॉकिंग कॉस्ट एंड उपर्याप्त संग्रहण लागत। एंड आप लोगों को जो है अंडर स्टॉकिंग कॉस्ट का मतलब बताना है कि इसका मतलब क्या होता है। एंड हिंदी वाले बच्चे जो है यहाँ से समझ सकते हैं कि आप लोगों को बताना है जो ये उपर्याप्त संग्रहण लागत होता है इसका मतलब क्या होता है। फटाफट से जो है आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जो है ड्रॉप कर दो, इससे आप लोगों की ही हेल्प होगी। सो क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको बताना है जो ऑटोमेटिक गाइडेड व्हीकल्स होते हैं जिसे हम ए जी वी भी बोलते हैं, इनमें से वो कौन सा होता है। हिंदी वाले बच्चों के लिए मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। जो स्वचालित मार्गदर्शित वाहन ए जी वी है इनमें से वो कौन सा है। सो उसका राइट आंसर है fourth, battery operated driverless vehicle को हम ऑटोमेटिक गाइडेड व्हीकल बोलते हैं। ऐसे वाहन होते हैं जिसमें बैटरी संचालित ड्राइवर नहीं होते हैं। सो, आप लोग जो है मेरे चैनल पर जितनी भी स्टोर कीपर से रिलेटेड वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं फॉर your upcoming exam. वो सारी ही वीडियोस आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। सो क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको बताना है जो नेगोशिएशन स्किल्स होती है जिसे हम वार्तालाप कौशल भी बोलते हैं, इसकी ज़रूरत इनमें से किस प्रोसीजर के लिए होती है। सो, इसका राइट आंसर है थर्ड, परचेजिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग, और हिंदी में आप बोल सकते हो कर एंड करार। सो, इसका राइट आंसर हो गया आपका परचेजिंग और कॉन्ट्रैक्टिंग में जो नेगोशिएशन स्किल्स होती है वो रिक्वायर्ड होती है एंड वेरी इंपॉर्टेंट स्किल्स होती है in purchasing and contracting. So so, अगर आप लोगों को कोई भी अनदर टॉपिक पे वीडियोस चाहिए तो आप लोग ज़रूर बताएं, मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बना दूंगी आप लोगों के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको बताना है जो सेंट्रलाइज स्टोरेज सिस्टम होता है वो क्या प्रोवाइड करता है एंड हिंदी में इसे जाने जो केंद्रीकृत भंडारण प्रणाली जो होता है क्या प्रदान करती है। सो, इसका राइट आंसर है फोर्थ, जो सेंट्रलाइज स्टोरेज सिस्टम होता है वो प्रोवाइड करता है better inventory control. So centralise storage system में क्या होता है, सेंट्रल यूनिट होती है सिंगल लोकेशन पे, वहाँ पर जितना भी डाटा है, स्टोरेज है, सब कुछ मेंटेन होता है सिंगल यूनिट में।
So question number six में आपको बताना है जी एस टी के अंदर जो excise duty and service tax होता है उसे हम क्या बोलते हैं। एंड हिंदी वाले बच्चों के लिए मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। जो जी एस टी में उत्पाद शुल्क और सेवा कर को डैश के रूप में जाना जाता है। सो इसका राइट आंसर है सी जी एस टी। जी एस टी के अंदर जो excise duty and service tax होता है उसे हम सी जी एस टी बोलते हैं। सो इसकी फुल फॉर्म होती है central goods and service tax, C G S T. So question number seven में आपको बताना है जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होता है वो इनमें से किसका पार्ट होता है। हिंदी वाले बच्चों के लिए एक्सप्लेन कर देती हूँ। जो अवसर लागत होता है वो किसका हिस्सा होता है। सो इसका राइट आंसर है fourth, inventory carrying cost, inventory वहन लागत। सो इन्वेंट्री कॉस्ट क्या होता है, सप्लाई चेन के अंदर जितना भी हमारा एक्सपेंस होता है related to purchasing, storing, managing, ये सारी चीज़ें जो है इन्वेंट्री कॉस्ट में आती है। सो इन्वेंट्री केयरिंग कॉस्ट में क्या होता है, इसमें जितना भी हमारा एक्सपेंस होता है वो रिलेटेड होता है, जितना भी हम स्टोर कर रहे हैं अनसोल्ड गुड्स को, वो सारा जो है एक्सपेंस हमारा इन्वेंट्री केयरिंग कॉस्ट में आता है। क्वेश्चन नंबर एट में आपको बताना है D D P contract transit insurance जो होता है इनमें से वो किसके द्वारा जो है अरेंज्ड होता है। हिंदी में एक्सप्लेन कर देती हूँ एक बार मैं आपको। जो डी डी पी अनुबंध में परिवहन बीमा का प्रबंध होता है वो इनमें से किसके द्वारा किया जाता है। सो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, सेलर। जो विक्रेता होता है वो D D P contract transit insurance को अरेंज करता है। सो, इसमें से आपसे ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि डी डी पी की फुल फॉर्म क्या होती है। सो, इसकी फुल फॉर्म होती है deliver duty paid. So D D P की फुल फॉर्म तो मैंने आप लोगों को बता दी है। आप लोगों के लिए होमवर्क है कि आप लोग जो है डी डी पी का मतलब बताना है कि डी डी पी का मतलब क्या होता है। फटाफट से जो आप लोग कमेंट बॉक्स भर दो। आप लोग बिल्कुल भी कमेंट नहीं करते हो। कमेंट करने से क्या होता है, आप लोगों की प्रैक्टिस होती है। इसी वजह से मैं आपको होमवर्क के लिए कुछ क्वेश्चंस देती हूँ। तो अगर आप लोगों को अच्छे से तैयारी करनी है तो आप लोगों को जो भी चीज़ें मैं दे रही हूँ वीडियोज़ में, उन लोगों का आंसर आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में करें। सो क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको बताना है जो सेफ्टी स्टॉक होता है वो हम किसकी टेक केयर ऑफ करने के लिए यूज़ करते हैं। मतलब सुरक्षा स्टॉक को हम इनमें से किसका ख्याल रखने के लिए प्रयोग किया जाता है। सो, जो सेफ्टी स्टॉक होता है वो प्रिवेंट करता है आउट ऑफ स्टॉक सिचुएशन को। मतलब आपका सामान अगर ख़त्म हो रहा है तो वो सिचुएशन को ये लाने ही नहीं देता अगर आप लोग जो है सेफ्टी स्टॉक प्रोडक्ट को स्टोर करके रखोगे वेयर हाउसेज में। सो, इसका राइट आंसर हो गया variation in consumption and lead time. Number ten में आपको बताना है जो ब्रिज कोडिफिकेशन सिस्टम होता है, जिसे हम ब्रिज संहतिकरण प्रणाली भी बोलते हैं, वो इनमें से क्या होता है। सो इसका राइट आंसर है सेकंड, ये सेवन डिजिट सिस्टम होता है। जो ब्रिज कोडिफिकेशन सिस्टम होता है ये एक सेवन डिजिट सिस्टम होता है at the three different stages में। सो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। मैंने बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए हैं इन वीडियोस को बनाने में, तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। अब मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में with more M C Qs. Thanks for watching.